नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। और सज्जनों, हर महीने की तरह अब ये मई के महीने में meen Rashi वालों के लिए कैसा रहने वाला है, क्या इसमें अच्छा बुरा होगा, क्या सावधानियां हम बरतें, वो जानकारियां देने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए, एक तो शनि की साढ़े साती आपको प्रारंभ है। कहीं भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको लाख बार सोचना चाहिए। किसी को देने देन लेन करते समय भी आपको लाख बार सोचना चाहिए, क्योंकि ये नुकसान का समय है और उस नुकसान से आपको जो है बचना ही सबसे बड़ा उपाय होता है। धन के अंदर एक धन के अंदर तो व्यवधान इस शनि ने डालना ही डालना है, इसके अलावा कुटुंब के अंदर भी इसने विद्रोह पैदा करना है, आपस में झगड़ा पैदा करना है। तो ये शांति बनाए रखें, माहौल को बनाए रखें, जिससे कि ऐसा कुछ भी आपके साथ में ना हो। रोग, ऋण और शत्रु आपके ज़रूर समाप्त होंगे। राहु आपके लगन में है, मन क्रोध में रहेगा, जिद्दी हो जाएंगे, हठी हो जाएंगे, आकस्मिक रूप से सर के ऊपर कोई चोट भी आपके आ सकती है, तो उसका ध्यान आपको रखना होगा। पति पत्नी के बीच संबंध खराब हो सकते हैं और जो आपका पार्टनरशिप के अंदर कोई व्यापार है तो वो भी आपका जो है नुकसानदायक हो सकता है, उसके अंदर भी तालमेल आपको बना करके रखना चाहिए। पढ़ने वालों के लिए बहुत सावधानी बरतनी है, क्योंकि प्रमाद के कारण से, आलस्य के कारण से आप अपना समय गंवा देंगे और आप जो है सफलताओं में सफलताएं आपकी संदिग्ध हो जाएंगी। तो बृहस्पति आपके बहुत अच्छे हैं। बृहस्पति आपके तृतीय स्थान के अंदर हैं। अच्छे अच्छे मित्र, भाइयों से अच्छा संबंध, तालमेल, अच्छे पराक्रम की वृद्धि और यश मान प्रतिष्ठा आपकी बढ़ेगी। नया संबंध आपका हो सकता है, शादी संबंध, सगाई संबंध आपके हो सकते हैं। नया कोई व्यापार आपका खुल सकता है और आय के स्रोत आपके बरकरार रहेंगे, बने रहेंगे। अब मैं आपको दैनिक rashifal देने का प्रयास करता हूं। तो 1 और 2 तारीख ये आपकी अच्छी है, इसमें आमद के रास्ते खुलेंगे, भाई बंधुओं से, चाचा ताऊओं से आपको सहयोग की प्राप्ति होगी। लेकिन आपका जो है 3 और 4 तारीख में आपको पूर्ण रूप से सावधान रहना होगा। इस समय पर कोई भी क्षति, कोई नुकसान, कोई धोखा, कोई दगा आपके साथ में हो सकता है, तो कहीं भी इन्वेस्टमेंट ना करें और कहीं देन लेन आपको नहीं करना चाहिए।
पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ये कंटिन्यू छः दिन आपके लिए बहुत ही सुंदर, सुखद और बढ़िया परिणाम देने वाले हैं। इसका लाभ आपको उठाना चाहिए। इसके अंदर यश मान प्रतिष्ठा के साथ साथ विजय की प्राप्ति, उल्लास की प्राप्ति, घर में कोई नया माहौल, नया जो है उत्सव, ये आपके यहाँ पर होंगे। लेकिन 11-12 तारीख अकारण आपको कोई ना कोई चिंता उत्पन्न हो सकती है। 13, 14, 15 तारीख में अच्छा परिणाम आपको निकलेगा। विद्या का परिणाम, पढ़ाई का परिणाम, पुत्रों का परिणाम, ये जो है अच्छा होगा और उस समय आप जो भी कोई कार्य करेंगे उसी के अंदर सफलता आपको प्राप्त होगी। नया कार्य भी इस समय पर आप प्रारंभ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ 16-17 तारीख ये विवाद कहीं पर हो सकता है, विवाद से आपको बचना चाहिए। किसी के साथ झगड़ा टंटा हो सकता है तो उससे भी आपको बचना चाहिए। अपनी वाणी को मधुर रखना है, व्यवहार अपना साफ और सुंदर रखना है। 18, 19, 20 तारीख आपके लिए बहुत सुंदर हैं, बहुत अच्छी है, अच्छा परिणाम ये देंगी। लेकिन इसके अंदर कोई नया कार्य हो सकता है, नया साझेदार आपको मिल सकता है और वो साझेदार व्यापार का साझेदार भी हो सकता है और जीवन का साझेदार भी हो सकता है। 21-22 तारीख में स्वास्थ्य आपका ठीक नहीं रहेगा तो आपको उस समय पर सावधानियां बरतनी चाहिए, दूध चीनी का दान करना चाहिए और उस समय शांत रहना है, कहीं नया कार्य नहीं करना है और कहीं लंबी यात्रा पर आप इस समय पर ना जाएं। 23 तारीख, 24 तारीख, 25, 26, 27, 28 और 29 तारीख, ये 7 दिन भी आपके लिए बहुत सुंदर और सुखद रहने वाले हैं। इसके अंदर जो भी आपके अटके हुए कार्य हैं वो पूर्ण होंगे और आपकी तत्परता से, आपकी बुद्धिमानी से ये कार्य आपके सफल होंगे। इस समय पर आपको आलस्य, प्रमाद जो है नुकसानदायी हो सकता है, इसलिए अपने कार्यों को सिद्ध करें और आगे बढ़ें। 30-31 तारीख आपके लिए ठीक नहीं रहेगी। उसके अंदर किसी भी प्रकार का देन लेन आपको नहीं करना चाहिए, किसी भी प्रकार का किसी को सहयोग नहीं करना चाहिए और आर्थिक नुकसान इस समय पर हो सकता है, चीटिंग हो सकती है, तो उससे आपको सावधान रहना होगा। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों से संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अदा करके, अर्पण करके और आप जो भी लाभ उठाना चाहते हैं वो लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगुलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि, राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी वेबसाइट है W W W dot Shree Vashishth dot com.